ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रु सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधर में दिशास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डेनिक राशिफल यह राशिफले 6 अप्रेल 2022 बुद्धुवार का दिन है चेत्र महा के शुकलपक्ष की पंचमीती थी है नवरात्री का पांचवा दिन रहेगा रोहिनी नामक नक्षत्र होगा तथा वृषव रासी में चंदरमा बिद्यमान रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो उत्तर दिशफ में रहेंगे इस लिए उत्तर दिशा की यात्रा करन नुकसांदाई साबित होगा, अगर किसी कारण वस उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत जाड़ा वश्यक हो, तो धनिया खा करके यात्रा आरंब कर सकते हैं, हरा धनिया, सुखा धनिया, या फिर धनी की दाल, राहुकाल जो कि दो पहर, बारा बजेशी आरंब होकर के एक ब ना जाता है देणिक ग्रह गोचर के दिह हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जो की मीन राशी में वहीं चंद्रमा व्रशब राशी में मंगल ग्रहा मकर राशी में व्रशब रासी में विराजित रहेंगे इस दैनिक ग्रह गोचर के नुसार वरशप करक कन्या वरश्चिक मकर एवं मीन ये छे राशियां सबसे अधिक भागिशा लेने वाली है दिन इनके लिए राप्रसिद्ध होगा धनलाप के साथ करिक्षितर में उन्नती और प्रगती के भी उत् तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी की इस समय आपकी सकारात्मक रविया के कारण कई प्रकार की उपलब्धी आपको प्राप्त हो सकती है समय का भरण पूर सद उपयोग करे रिस्तेदारों तथा संबंदियों के साथ संबंद और अधिक मजबूत होंगे भविश्य संबंदी महत्पूर्ण योजनाय बनेगी प्रापर्टी या पैत्रिक संपत्ती संबंदी कोई कार्यदी रुकावट आ रहा है तो उसकी रुका खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भगिशाली अंक नो होगा भगिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं वरशबरासी की राजनितिक तथा सामाजिक कारियों के प्रति आपका रुजान बढ़ेगा राजनितिक संपर्क आपके लिए तो को अपनी पड़ाई के प्रति गंभीर रहना चाहिए और उपाई के रूप में यदि आप छट के उपर पक्षियों को दाना डालेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भगिशाली अंक पांच होगा भगिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की आज आप रोज मर्रा की जिन्दगी से हट करके दिन चरिया में कुछ नयापन लाने का प्रयास करेंगे इससे आपकी मानशिक शारीरिक ठकावट दूर हो जाएगी तथा एक नई उर्जा का प्रभाह अपने अंदर आप महसूस करेंगे आर्थिक व्यवस्थाओं संबंदित महतुपून निर्णे लेने के लिए दिन बहुत उत्तम है लेकिन कोई भी कार्य भाउकता वश बिलकुल न करे बुद्धि मत्ता तथा चतुराई से आपको प्रत्यक कारी करना चाहिए और उपाई के रोप में गनेश जी को कोई भी मीठी वस् प्रत्यक के साथ आपका समय वतित होगा इसे आपके मैन सम्मान में व्रद्धी होगी तथा नई उपलबदी आपको प्राप्त हो जाएगी इस समय विरोधी भी आपके व्यक्तित्व के समक्ष हथियार डाल देंगे कोई भी महत्वष पूर्ण कायम करने से पहले सम्भंद अब हम बात करते हैं सिंग रासी की घर के बदलाव अथवा नवीनी करन संबंदी योजनाई तयार होगी इन योजनाओं को कारी रूप देने में आपको जो है अधिक समय वितीत होगा अर्थिक स्थिती बहतर रखने के लिए बजट बनाकर चलना अतिय वाश्यक होगा किसी नए व्यक्ति से आपकी मुलाकात होगी नए आव्यापार नई नोकरी या नए काम की आप शुरुआत कर सकते हैं जो काम आप शुरू करेंगे वह आगी चल करके आपको अच्छा फाइदा देगा और उपाई के रूप में हनुमान जी के मंदिर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की कोड केज अस्वा प्रापर्टी से संबंधित रुके हुए काम आपके आपके पक्ष में हो जाएंगे और फैसला शांती प्राप्त होगी रिस्तेदारों के किसी विवात पूर्ण मामले में आपकी उपस्तिती निरनायक रहेगी आपकी बुद्धिमानी वा सूजबूच की तारीफ होगी किसी भी प्रकार की कागजी कारवाई करते समय बहुत अधिक सावधानी बरते छोटी सी गलती से बहुत अधिक धन हानी हो सकती है बहतर होगा कि इन गतिविधियों को आज आप इस्तगिती कर दे अपनी योजनाओं को किसी के समक शेर न करे कोई इसका अनुचित फाइदा उठा सकता है उपाई के रूप में गाई को हरी सबजी या हरी घांस खिलाना आपके लिए अवश्य शुने जैसे आपको अवश्य ही अच्छी सूजबू तथा सोच विचार की ख्रमता प्राप्त होगी घर में कोई शुप तथा में अंगलिक कारिक्रम संपन होने की योजना बनेगी तथा रिस्तधारों की आबा जाही आपके घर में बने रहेगी आपकी दान गरीब व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की धार्मिक संस्थाओं के साथ सेवा संबंदी कारियों में रूची लेना आपको मानसिक सुकुन देगा सांथी समाज में आपका मान सम्मान तथा रुतबा भी बढ़ने वाला है इस समय अपने लक्ष के प्रती आप पूर्ण रुप से एकागर चित तथा गंभीर रहे सफलता आपका वश्य ही प्राप्त होगी वहन खरीदने की योजना यदि आप बना रहे हैं तो कुछ समय के लिए इस्तगित आपको करना चाहिए और आर्थिक मामले अभी पूर्वहत रहेंगे अनावश्यक खर्चों पर कटोती करे तथा धैर बना करके रखे और कर्ज यदि आप लेने जा रहे हैं तो उसको भी आपको कुछ दिनों के लिए रोक करके में यदि आप देवी जी को सिंदूर चणाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका नारंगी होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की आपको शारीरिक तथा मांसिक शुकून पाने के लिए धार कर्मिक और अध्यात्मिक गतिविदियों में कुछ समय व्यतीत करना होगा प्रापर्टिय अथा वाहन की खरीत फरोक्त संबंदी योजना आप बना सकते हैं और घर का नव निर्मान या फिर सुधार करवाने के लिए भी आप खर्च कर सकते हैं घर में किसी व्यक्ति विश से आपका विचारिक मद्भेद उत्पन न हो सकता है ध्यान रखे साउधानी आपको बरतना चाहिए उपाई के रूप में भगवान विश्णु जी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागि उनको मनोवांचित परिणाम की प्राप्ती होगी जिससे उनका होसला और आत्म इश्वास और अधिक बढ़ेगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय इलाइची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली प्राप्त होगी सुम्मे तब आदर्श बना करके रखना अति आवश्यक है आर्थिक रूप से कुछ परिशानिया उत्पन होने से चिंता रहेगी परंतु यह ताथका लिखे इसलिए ज़्यादा परिशान होनी क्या उश्यक्ता नहीं है कुछ समय बात सब कुछ ठीक ठाक और सामन्य हो जाएगा कारोबार में आपको फाइदा होगा धनलाब होगा यदि आप लगन तथा एकाग्रिशित और महनत से यदि काम करेंगे तो आगे चल करके नए कारिय से आपको अच्छा फाइदा होगा उपाई के रूप में भगवान हनुमान जी के मंदिर में यद इन चरिया में कुछ परिवर्तन लाने के लिए अपनी रूची पूर्ण कारियों में आप समय वतीत करेंगे इससे आपको खुशियां प्राप्त होगी पारिवारिक महोल सकरात्मक रहेगा ससुराल पक्ष से खुशी भरा समाचार आपको मिल सकता है और उपाई के रूप म पीले चंदन का तिलक लगाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपायत अथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए है हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्क कर लिजे आपको और आपके पूर्य परिवार को साधर जैसी क्रश्न साधर धन्यवाद